नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, मस्त होंगे और आपकी जो है MP first grade advance paper की भी आपकी अच्छी प्रिपरेशन चल रही होगी। साथियों, आज जिस टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं ये एमपी सेट के लिए भी इम्पोर्टेंट है और एमपी जो फर्स्ट ग्रेड का एग्ज़ाम जो होने वाला है उसके लिए भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। जिस टॉपिक की आज तैयार बात करेंगे, यहाँ से जो पुराने पेपर उठा के देखिएगा तो यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनता है। और बहुत सिंपल वे में अगर आप एक बार देख लोगे तो आप कभी भी जो है इस टाइप का जो आज जो क्वेश्चन चर्चा करने जा रहे हैं, कभी भी आप किसी भी एग्जाम में गलत नहीं करके आओगे। चलिए, ये मेरा दावा है। जिन साथियों को फर्स्ट ग्रेड का जो है कोर्स जो है पूरा पढ़ना है, सही ढंग से पढ़ना है, वो साथी मुझसे जो है मेरे से मेरे मोबाइल नंबर जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जो है मुझे व्हाट्सअप करके कांटेक्ट कर सकते हो कि सर हमें पूरा कोर्स पढ़ना है, कैसे क्या पढ़ना है, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। चलिए तो बात करें, आज चर्चा है यहाँ से क्वेश्चन, ये जो टेबल दिख रही है आपको, इस टेबल को ध्यान से एनालिसिस कीजिएगा, क्वेश्चन एग्जाम में बनता ही बनता है। यहाँ पे दे रखा है मृदु अम्ल, कठोर अम्ल और सीमा रेखा अम्ल। मृदु अम्ल, कठोर अम्ल और सीमा रेखा अम्ल, इनको क्लास ए मेटल भी कहते हैं इसको, है ना, क्लास ए, इनको क्लास बी, ठीक है, और ये सीमा रेखा अम्ल है। यहाँ पर मृदु क्षारक क्लास बी क्षारक भी कह सकते हैं और क्लास ए क्षारक भी कह सकते हैं। अगर हिंदी में कहूँ तो इसको ब कह दो भैया, इसको अ कह दो, इसको अ और इसको ब, अ ब अ ब, ठीक है। होता क्या है कि जो जिस बिरादरी में होता है उसी बिरादरी में उसकी शादी होती है भैया, और अगर दूसरी बिरादरी में हो जाए तो वो क्या है, वो रिश्ता अनस्टेबल होता है, ज़्यादा दिन टिक नहीं पाता, बहुत सारे केसेस होते हैं ये। ओके, तो प्रायोरिटी, ये प्राथमिकता ये रहती है कि जो ये वाला जो है भैया कठोर अम्ल है, ये कठोर अम्ल के एग्जाम्पल दे रहे के सारे, कठोर अम्ल कठोर क्षारक के साथ मिलकर स्टेबल कंपाउंड बनाएगा। कठोर अम्ल कठोर क्षारक के साथ मिलकर स्टेबल कंपाउंड बनाएगा कि भैया तू कठोर है मैं भी कठोर हूँ, लड़ाकू लड़ाकू दोनों। मृदु मृदु के बाद जो सॉफ्ट नेचर है भैया, सॉफ्ट सॉफ्ट के साथ में, तो मैंने यहाँ से उठाया भैया एजी को उठाया, ये एजी प्लस, और यहाँ से उठाया मैंने आई को, तो एजी प्लस और आई माइनस, तो ये बनाएंगे भैया एजीआई।
तो Ag यहाँ पर मृदु अम्ल है, आई माइनस यहाँ पे मृदु क्षारक है, स्टेबल कंपाउंड बन गया आपके लिए। अगर मैं उठा लूँ यहाँ से Ag को उठाया और Ag के साथ में यहाँ से उठा लिया कठोर क्षारक, ज़्यादा दिन बनेगी नहीं, तो AgF जो है ये कंपाउंड जो बनेगा अस्थायी कंपाउंड बनेगा। क्या बनेगा भैया? अस्थायी। क्यों बनेगा भाई साहब? ये तो मृदु है और ये कठोर है। मेरी बात समझ में आ गई? ये मृदु है और ये भी मृदु है, तो भैया मृदु मृदु जो है स्थायी और मृदु कठोर जो है वो अस्थायी कंपाउंड बनेगा। बस। तो आपके एग्जाम में पूछ लिया भैया कि इन दोनों में से Ag प्लस और ये जो है F, इन दोनों में AgF दे दिया और एक दे दिया AgI, दोनों में से कौन स्टेबल है? तो भैया AgI जो है वो स्टेबल है। ऐसे पहचानने पड़ेंगे। ऐसे ही अगर मैं दे दूं कि एक तो ले लिया Li और Li के साथ में जोड़ दिया LiF, एक तो ले लिया LiF और एक ले लिया मैंने LiI, LiI, तो इनमें जो है कौन स्टेबल है और कौन अनस्टेबल है? भाई साहब होगा क्या कि Li है कठोर अम्ल है और F जो है वो कठोर क्षारक है, कठोर क्षारक। तो भाई साहब कठोर कठोर क्या है वो LiF stable compound बनेगा। यहाँ पर Li जो है वो कठोर है और I जो है वो मृदु क्षारक है, मृदु क्षारक है। तो भाई साहब ये जो है इनकी बनेगी नहीं। अब बात करें सीमा रेखा अम्ल की, इसी एक ही एग्जाम्पल से सारी चीजें आपकी क्लियर होती जाएगी। बात कर रहे हैं अब सीमा रेखा की, तो यहां पर अगर Li को पकड़ा मैंने, किसको पकड़ा भाई साहब? Li को, Li को, और Li के साथ में Br, तो इसको भी पंचायती करने के लिए ये हमने यहाँ पे बिठा दिया। भाई साहब एक तो लिया मैंने LiF, एक लिया मैंने LiBr और एक लिया मैंने LiI। इस एग्जाम्पल से आपको पूरी तरह समझना है। LiF स्टेबल है, बिल्कुल। क्यों स्टेबल है भैया? कठोर कठोर। LiBr ये अस्थायी है और इसको कहते हैं कि मोर ज्यादा अस्थायी है ना, ज्यादा अस्थायी, ज्यादा अस्थायी। ये जो है बीच की कंडीशन बनेगी। ये कौन सी बनेगी? बीच की कंडीशन। एक बार और, मृदु अम्ल मृदु क्षारक के साथ में स्थायी यौगिक बनाता है, कठोर अम्ल कठोर क्षारक के साथ स्थायी यौगिक बनाता है, सीमा रेखा अम्ल सीमा रेखा क्षारक के साथ में स्टेबल कंपाउंड बनाता है। अगर मैं कहूं कि मृदु अम्ल कठोर क्षारक के साथ में अस्थायी, कठोर अम्ल मृदु क्षारक के साथ में अस्थायी, और भाई साहब इसको कठोर अम्ल को इसके साथ में जोड़ दो या इनको इसके साथ में जोड़ दो तो भी अस्थायी कंपाउंड बनेगा। लेकिन यहाँ पर एक बात ये, ये और है कि बिरादरी से ये भी हट रहा है कि एल आई भी अलग बिरादरी में शादी करने जा रहा है, कि एल आई जो है, एल आई प्लस जो है बी आर माइनस के साथ में शादी करे वो ज़्यादा टिकेगी, या एल आई जो है आई माइनस के साथ में करेगा वो ज़्यादा टिकेगी। तो एल आई बी आर के साथ में ये ज़्यादा टिकेगी क्योंकि यहाँ पर थोड़ी डिस्टेंस कम है भैया इनके बीच में। सीमा रेखा, सीमा रेखा इन दोनों के बीच की कंडीशन में है, सीमा रेखा इन दोनों के बीच की कंडीशन में है। तो यहाँ पर अगर ये क्रम अगर देखें तो सबसे ज़्यादा स्थायी जो है एल आई एफ है, फिर एल आई बी आर और फिर एल आई आई। तो स्थायित्व का बढ़ता हुआ क्रम इस तरीके से अपन इसमें शो कर सकते हैं, बता सकते हैं कि कौन ज़्यादा स्टेबल होगा, कौन ज़्यादा इसमें स्टेबल होगा, L I I, L I B R, L I F. तो एल आई बी आर बीच की कंडीशन है, सीमा रेखा क्षारक है। सीमा रेखा क्षारक कहाँ पे, यहाँ पे इन दो, एक तरह से ये टेबल इस तरीके से बनना थी कि इन दोनों को इनके बीच में रख दो। तो एल आई की आई से ज़्यादा दूरी है भैया, तो ज़्यादा दूरी है, यहाँ पे सबसे कम दूरी, फिर ये, फिर ये, तो आसानी से आपको समझ में आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। मेरी बात समझ में आई? तो इसी को रिलेट करके आप जो है बहुत सारे एग्जाम्पल्स आ सकते हैं कि कौन अस्थायी है, कौन अस्थायी है। तो इसी टेबल के बेस पर आप जो है आपको पूरी तरह से एनालिसिस करना है। मेरी बात समझ में आ गई? अब यहाँ पर जो सिर्फ थोड़ा मोटे मोटे तौर पर ध्यान रखना ना अंदाजे से कि कौन किसको अपनों ने क्लास ए मेटल बोला, कठोर अम्लों को बोला। अब इसमें जो दिख रहे हैं आपको क्षारीय धातु दिख रही है, lithium, sodium, potassium, beryllium, magnesium, सब क्षारीय धातु है, क्षारीय और क्षारीय मृदा धातु है इसके अंदर आ गई। और कुछ हल्की धातुएं भी आ गई, देखो स्कैंडियम, गैलियम, इंडियम, ये जिनकी ऑक्सीडेशन स्टेट कम दे रखी है ना ये। इसके अलावा इसमें कौन सी कौन और दे रखा भैया, पी ब्लॉक में जो धातु है वो भी दे रखी है, आर्सेनिक है ना, और ये एल्यूमिनियम है ये। तो मोटे मोटे तौर पर इनको याद रखना। अब यहाँ पर जो है ये मृदु अम्ल है भैया, जो भारी है थोड़े से वो मृदु अम्ल है भाई साहब ये। तो पीरियोडिक टेबल में जब आप एनालिसिस करोगे लास्ट में डी ब्लॉक में जो लास्ट वाले जो ये हैं वर्ग हैं उनके अधिकतर ये मिलेंगे आपको। देखो यहाँ पे क्षारीय धातु है और क्षारीय मृदा धातु है, और फर्स्ट और मतलब डी ब्लॉक में जो प्रारंभ में जो मेटल आ रही है वो मेटल मिल रही है। देखो स्कैंडियम आ रहा है यहाँ पे, कहाँ पे आ रहा है स्कैंडियम भैया, स्कैंडियम आ रहा है, और कुछ पी ब्लॉक एलिमेंट्स भी आ रहे हैं इसमें। तो ये मोटे मोटे तौर पर याद रखना। अब मृदु अम्ल मृदु क्षारक के साथ स्थायी यौगिक बनाते हैं, तो भाई साहब ये मृदु क्षारक है, ये कठोर क्षारक है, ये सभी कठोर क्षारकों के एग्जाम्पल है। आंखों में फोटो खींच लो, ठीक है। ये सीमा रेखा क्षारक तो बहुत कम दे रखे हैं, ये सीमा रेखा क्षारक है, ये सीमा रेखा अम्ल है।
क्लियर है? अब देखिए क्लियर समझ में आ गया ना, ये इनके साथ, ये इनके साथ और ये इनके साथ स्टेबल कंपाउंड बनाएगा, ये इनके साथ या ये इनके साथ अनस्टेबल कंपाउंड बनाएगा। मृदु अम्ल कठोर क्षारक या कठोर अम्ल मृदु क्षारक अस्थायी यौगिक बनाएंगे, मृदु अम्ल मृदु क्षारक, कठोर अम्ल कठोर क्षारक स्थायी यौगिक बनाएंगे। कठोर अम्ल और सीमा रेखा क्षारक है ना अस्थायी होगा, और ये जो है कम अस्थायी, यूं लिख सकते हैं कि ये कम अस्थायी, कम अस्थायी होगा, है ना, कम अस्थायी, और ये जो है ज्यादा अस्थायी होगा अगर ये कंडीशन रहेगी तो। ओके, चलिए आगे बढ़े। तो ये इसका जो है स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहां से क्वेश्चन बनता ही बनता है साहब। अब देखो ये जो मैंने बताया वही चीज लिखी हुई थ्योरी में कि क्षारीय धातु आयन क्लास ए, इनको कहा क्लास ए, क्लास ए, और इनको कहा क्लास बी मृदु अम्ल को। ओके, तो वर्ग क्लास ए मेटल, तो क्षारीय धातु आयन, क्षारीय मृदा धातु आयन एवं उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में हल्के संक्रमण धातु आयन, उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में हल्के संक्रमण धातु आयन इस वर्ग में रखे गए हैं। ये धातु आयन लिगेंडों को आसानी से क्या करते हैं, ध्रुवित कर देते हैं, जो लिगेंडों को आसानी से क्या कर दे, ध्रुवित। अब वर्ग ब धातु बी, क्लास बी मेटल, इनको कहा क्लास बी मेटल। इस वर्ग में भारी संक्रमण धातु आयन तथा निम्न ऑक्सीकरण अवस्था में हल्के संक्रमण तत्वों को रखा गया है। ये धातु आयन लिगेंडों को कठिनाई से ध्रुवित करते हैं, लिगेंडों को कठिनाई से क्या करते हैं, ध्रुवित, ये आसानी से ध्रुवित कर देते हैं लिगेंडों को। अब देखिए वर्ग अ लिगेंड है ना, लिगेंड, लिगेंड मतलब ये जो है ये कह सकते हैं कि कठोर क्षारक, इनको क्या कहा, कठोर क्षारक, और ये मृदु क्षारक, मृदु क्षारक, क्लास बी लिगेंड मृदु क्षारक, क्लास ए लिगेंड कठोर क्षारक, हार्ड बेस सॉफ्ट बेस। तो वर्ग अ मतलब इनके साथ में मिलकर जो स्टेबल कंपाउंड बना है उनको कहां पे रखा गया, वर्ग ए कठोर क्षारक है ना, कठोर क्षारक में रखा गया है। वर्ग धातु आयनों से आसानी से संयुक्त होकर लिगेंड इस वर्ग में रखे गए। ब वर्ग लिगेंड, वे लिगेंड जो, वे लिगेंड जो ब वर्ग धातु, ब वर्ग धातु आयनों से आसानी से संयुक्त होते हैं, मतलब क्लास ए, क्लास ए के साथ, क्लास बी, क्लास बी के साथ, मतलब कठोर अम्ल कठोर क्षारकों के साथ, मृदु अम्ल मृदु क्षारकों के साथ मिलकर स्टेबल कंपाउंड बनाते हैं। यही बात लिखी हुई है। अब आगे के लिए सामान्यतः सभी धातु आयन लुईस अम्ल एवं लिगेंड लुईस क्षारक की तरह व्यवहार करते हैं। ठीक है, ये तो सुनते आ रहे हैं कि सभी जो है धातु आयन किसकी तरह कार्य करते हैं, लुईस अम्ल की तरह, और सभी जो है लिगेंड है ना, सभी धातु आयन लुईस अम्ल एवं लिगेंड लुईस क्षारक होते हैं। पियर्सन ने उपरोक्त धातु आयनों को लुईस अम्ल और लुईस क्षारक है ना, जो मैंने बात बताई वही लुईस अम्ल व लिगेंडो, लिगेंड मतलब लुईस क्षारक के वर्ग अ, एक तो कौन सा वर्ग लिया, वर्ग अ, वर्ग अ के लिए कठोर तथा वर्ग ब के लिए मृदु शब्दों का प्रयोग किया। वर्ग ए कठोर और वर्ग ब के लिए मृदु शब्द का प्रयोग किया।
साहब ठीक है। इस प्रकार वर्ग अ, इस प्रकार अ वर्ग धातु आयन कठोर अम्ल एवं अ वर्ग लिगेंड कठोर क्षारक बता दिया। इसी प्रकार ब वर्ग धातु आयन को क्या कहा? मृदु अम्ल, और ब वर्ग लिगेंड को क्या कहा? मृदु क्षारक कहलाते हैं। वे अम्ल एवं क्षारक जो मृदु एवं कठोर वर्गों के मध्य लक्षण दर्शाते हैं, मृदु और कठोर के बीच के लक्षण दर्शाते हैं, उन्हें क्या कहा? सीमा रेखा अम्ल और सीमा रेखा क्षारक कहा गया। क्लियर है? तो यहां से क्वेश्चन बनेगा साहब, यहां पे आपकी आंखों में फोटो खींच लीजिए कि मृदु अम्ल मृदु क्षारकों के साथ स्थायी यौगिक बनाता है, कठोर अम्ल कठोर क्षारक। अब देखो इसी के आधार पर जो है पियर्सन ने भी यही कहा। पियर्सन साहब आ गए पंचायती करने के लिए, और क्या बात है भाई। तो पियर्सन ने कुछ नहीं कहा। पियर्सन ने कहा कि कठोर अम्ल कठोर क्षारक तथा मृदु अम्ल मृदु क्षारक जो है स्थायी कंपाउंड बनाते हैं। उन्होंने क्या किया, अगर गलती से आपने कठोर अम्ल के साथ में मृदु क्षारक को बिठा दिया और मृदु अम्ल को कठोर क्षारक के साथ बिठा दिया तो ये जो है अस्थायी है। और जब इनको मिलाने के लिए ले गए तो क्या हो गया, जोड़ा पलट गया। कठोर अम्ल कठोर क्षारकों के साथ बन गया, मिलके स्टेबल कंपाउंड बना लिया, और मृदु अम्ल भाई साहब मृदु अम्ल मृदु क्षारक के साथ मिलकर, मृदु अम्ल मृदु क्षारक के साथ मिल गया, मृदु अम्ल मृदु क्षारक के साथ मिल गया और स्टेबल कंपाउंड बना लिया। तो ये है स्थायी, ये है स्थायी और ये है अस्थायी, दोनों कठोर अम्ल मृदु क्षारक, मृदु अम्ल कठोर क्षारक। बस यही बात लिखी हुई है, घिसी पिटी बात है। कठोर मृदु अम्ल क्षारक, HSAB, hard soft acid base theory दी पियर्सन साहब ने। क्लियर है साहब? बहुत बढ़िया। अब इसके कुछ एप्लीकेशंस हैं। अब इस एप्लीकेशन के आधार पर हम किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के स्टेबिलिटी एंड नॉन स्टेबिलिटी के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि भाई साहब आपने ये संकुल यौगिक दिया ये अस्थायी है और ये संकुल यौगिक दिया ये स्थायी है। कैसे? हमने पूरी टेबल देख रखी है कौन कठोर अम्ल है और कौन कठोर क्षारक है, उसी की बेस पर। तो साहब आपके सामने कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को तो जानते हो ना, AgF2 ये संकुल यौगिक है, है ना, AgF2, और एक दे दिया साहब आपने AgI2, दोनों ही संकुल यौगिक हैं। यहां पर भाई साहब जो लिगेंड है, यहां पर लिगेंड F है और यहां पर लिगेंड जो है I है। लेकिन यहां पर जो केंद्रीय धातु है वो क्या है, मृदु है, और F जो है वो क्या है, कठोर है साहब। तो मृदु कठोर ये वाला कॉम्प्लेक्स कंपाउंड क्या होगा, अस्थायी होगा। क्या होगा, अस्थायी होगा। लेकिन भाई साहब ये वाला, ये भी मृदु है और ये भी मृदु है, दोनों मृदु मृदु, दोनों सॉफ्ट सॉफ्ट हैं, तो ये वाला जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है ये स्टेबल होगा। पहचान में आए कि कौन सा संकुल यौगिक स्थायी होगा और कौन सा संकुल यौगिक अस्थायी होगा। भाई साहब इसी के आधार पर संकुल यौगिकों का स्थायित्व ज्ञात करने के लिए बहुत बढ़िया बात कही है, ठीक है।
ए और बी तभी स्थायी होगा जब ए और बी दोनों ही या तो मृदु हो या कठोर हो। यदि दोनों में से एक मृदु तथा दूसरा कठोर है तो संकुल अस्थायी होगा। ओके साहब, ठीक है, एग्जाम्पल दे रखिए। देखो अणी में कौन अस्थायी है, यो जो है अस्थायी है, ठीक है। ये क्या है भाई साहब, अस्थायी है, ये स्थायी है। अब सी ओ एफ सिक्स में सी ओ थ्री प्लस और F minus, C O three plus को क्या कहते हैं भैया, इसको सी ओ थ्री प्लस एक कठोर अम्ल है, इन्हें कई केवे कठोर अम्ल केवे है, और इन्हें कई केवे कठोर क्षारक केवे, हार्ड बेस, कठोर क्षारक कहते हैं इसको। मेरी बात सुनना, सी ओ एफ सिक्स थ्री माइनस संकुल आयन क्या होगा, स्टेबल होगा अनस्टेबल होगा, जल्दी से कमेंट्स कीजिए। भाई साहब ये जो है ये स्टेबल होगा, क्या होगा, स्टेबल। समझ में आ गई होगी आपको बात पूरी। देखो ए जी आई टू स्थायी संकुल है, मृदु अम्ल मृदु क्षारक है, ए जी एफ टू मृदु अम्ल कठोर क्षारक है, अस्थायी संकुल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही ये आपके सामने दिया है सी ओ एफ सिक्स, ये वाला संकुल स्थायी है कि अस्थायी है, जल्दी से पहचानिए। साहब ये वाला कठोर अम्ल और कठोर क्षारक है तो स्थायी संकुल है, लेकिन C O C O I six three minus अस्थायी कॉम्प्लेक्स होगा, क्यों होगा, कठोर अम्ल मृदु क्षारक है, अस्थायी संकुल होगा। मेरी बात समझ में आ गई। ऐसे ही C D two plus four N H three, ये वाला जो है इसको मृदु अम्ल कहा, इसको कठोर क्षारक कहा, अस्थायी हो गया। मृदु अम्ल मृदु क्षारक ये स्थायी हो गया। C D C N four two minus स्थायी संकुल है। मेरी बात समझ में आ गई आपको। चलिए अब एक और साहब ये है, अभी इसमें तो थोड़ा सा ध्यान लगाओ भैया, ये कठोर अम्ल है और ये कठोर क्षारक है, ये भी ये भी सब कठोर ही कठोर है सब। तो कठोर अम्ल कठोर क्षारक वाला एन एच थ्री भी कठोर है और एफ भी कठोर है। साहब ये वाला जो कॉम्प्लेक्स है स्थायी होगा, लेकिन इसमें ये कठोर ले लिया कठोर, लेकिन एक बीच में मृदु भी फंस गया, तो इस कंडीशन में भी क्या हो जाएगा, अस्थायी संकुल हो जाएगा, क्योंकि वो मृदु इनके बीच में बनेगी नहीं है, कठोर मृदु के बीच में कॉम्प्लेक्स टूट जाएगा, अस्थायी होगा। मेरी बात समझ में आई? ठीक है। इसी प्रकार C O C N five I three minus संकुल C O C N five F three minus संकुल की तुलना में अधिक स्थायी है। इसका कारण है कि सी एन माइनस तथा आई माइनस लिगेंडों की प्रकृति समान है, इन लिगेंडों की प्रकृति समान है। ये दोनों ही क्या है साहब, मृदु क्षारक हैं। F minus ligand C N minus ligand प्रकृति भिन्न रखते हैं, या एफ माइनस कठोर तथा सी एन माइनस मृदु क्षारक है, अतः ये वाला लिगेंड जो है अस्थायी होगा, ये वाला अस्थायी है, ये वाला स्थायी हो गया।
आगे बढ़े। उपयुक्त उदाहरणों में लिगेंडों के आधार पर आपेक्षिक स्थायित्व की तुलना की, केंद्रीय धातु आयन तथा लिगेंडों के संबंध को नहीं देखा गया इसमें, ध्यान रखना। ये क्या है, इसको नहीं देखा गया, सिर्फ इनको देखा गया है, इनको देखा गया है, सिर्फ लिगेंडों को। तो इस टाइप के एग्जाम्पल में ये भी चीज़ ध्यान रखनी है कि कहाँ पे किसकी चर्चा चल रही है। मेरी बात समझ में आई आपको? चलिए ठीक है। अब बात करें द्वि अपघटन अभिक्रिया, डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन। इसकी इसके साथ में शादी करवा दो, इसको इसके साथ में जोड़ दो। भाई साहब हो क्या रहा है, एल आई आई और C S F. L I क्या है, कठोर अम्ल है, आई क्या है, मृदु क्षारक है, बनेगी नहीं है। मृदु अम्ल है, कठोर क्षारक है, क्या होगा इसमें, डिसमिस हो जाएगा, एल I F बन जाएगा, कठोर अम्ल कठोर क्षारक, मृदु अम्ल मृदु क्षारक, ये स्टेबल हो गए। इसी प्रकार से एच जी एफ टू में मृदु अम्ल है, कठोर क्षारक है, नहीं बनेगी, कठोर अम्ल मृदु क्षारक नहीं बनेगी, होगा क्या, मृदु अम्ल मृदु क्षारक आ जाओ भैया साथ में, कठोर अम्ल कठोर क्षारक आ जाओ साथ में, बन जाएगी। तो ये चीज ठीक है, ओके, ये चीजें हैं भाई साहब, ठीक है। इसी प्रकार से और एग्जाम्पल दे रखे भैया, उभय द्विदंती लिगेंडो युक्त संकुल आयनों की बंध की प्रकृति की व्याख्या करना। एस सी एन माइनस एक उभय दंतु लिगेंड है, ठीक है, जिसमें नाइट्रोजन से भी जुड़ सकता है और सल्फर से भी जुड़ सकता है भैया, केंद्रीय धातु परमाणु से। तो यह केंद्रीय धातु परमाणु सल्फर परमाणु तथा नाइट्रोजन परमाणु द्वारा जुड़ सकता है। तो पी डी टू प्लस एक मृदु अम्ल है भाई साहब, ठीक है। एस सी एन माइनस जब पी डी टू प्लस से संयुक्त होता है तो एस सी एन माइनस एक मृदु क्षारक परमाणु सल्फर बंध बनाने में भाग लेता है, तो मृदु अम्ल मृदु क्षारक। इसके विपरीत सी ओ टू प्लस साहब जो जाएगा वो किससे बॉन्डिंग बनाएगा, नाइट्रोजन भाई साहब से, तो कठोर अम्ल कठोर क्षारक परमाणु नाइट्रोजन से बंध बनाने में भाग लेता है। ओके साहब, अगला देखो, कुछ एग्जाम्पल और दे रखे हैं। इसका इसके साथ में स्थायी संकुल बनेगा, कठोर क्षारक मृदु अम्ल अस्थायी संकुल बनेगा, मृदु क्षारक कठोर अम्ल अस्थायी, मृदु क्षारक मृदु अम्ल स्थायी। सिंपल कॉन्सेप्ट, ज्यादा सोचने की आवश्यकता ही नहीं। तो मेरे हिसाब से यहां से कोई भी क्वेश्चन बनेगा। अब आप जो है ठोक बजा के जो है उसको सही करके आएंगे। लास्ट बच्चा है, साथ जिएंगे साथ मरेंगे, सहजीविता का एग्जाम्पल है सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस हो क्या रहा है यहां पर, इस बी भाई साहब से ये एफ जुड़े, ये आकर्षण केंद्र है। एफ को क्या कहा आपने साहब, कठोर क्षारक कह दिया। एफ को कह दिया कठोर क्षारक। एफ जो है कठोर क्षारक है, एफ माइनस अपनों टेबल देख ली है, कोई अतिशयोक्ति नहीं है। अब यहां पर एन एच थ्री है, एन एच थ्री भी एक कठोर क्षारक है, ठीक है साहब। अब होगा क्या है, एक तो लिया मैंने बी एफ थ्री, मेरी बात ध्यान से सुनना, एक लिया मैंने बी एच थ्री, एच जो है वो मृदु है और एफ जो है वो कठोर है। मेरी बात समझना, मैं छोड़ रहा हूं यहां से एन एच थ्री को रिश्तेदारी करने के लिए। एन एच थ्री कठोर प्रवृत्ति का आदमी है, किसके पास जाके जुड़ेगा, बी एफ थ्री के साथ जाके रिलेशन बनाएगा या बी एच थ्री के साथ जाके रिलेशन बनाएगा। एन एच थ्री की प्रवृत्ति रहेगी कि मैं जाऊं तो इसके पास जाऊं जिससे पहले ही कठोर क्षारक जुड़े हुए, मेरी बिरादरी के लोग इसी कॉलोनी में रहते हैं, वो वाली कंडीशन हो गई। जब मैं छोड़ूंगा H माइनस को तो H माइनस जो है वो मृदु क्षारक है, वो यहां पे जाए या यहां पर जाए तो ये भाई साहब जाएगा इस जगह पर, क्योंकि इसकी बिरादरी के पहले से ही जुड़े हुए यहाँ पर। इसको कहेंगे सहजीविता, साथ में जिएंगे, है ना, यही बात है। तो यदि ये कंडीशन होगी तो ये जो होगा स्टेबल होगा, स्टेबल, ठीक है, ये स्टेबल कंडीशन होगी, stable condition B H four minus, ये एन एच थ्री जुड़ रहा है बी एफ थ्री से, स्टेबल कंपाउंड बन रहा है। लेकिन यदि मैं बी एफ थ्री के साथ में जोड़ दूं एच माइनस, एच जोड़ दूं, है ना, एच, तो ये क्या हो जाएगा, B F three H minus हो जाएगा, जो कि अनस्टेबल होगा, B H four minus stable होगा। मेरी बात समझ में आ गई? ठीक है। मृदु क्षारक किसी यौगिक में उपस्थित उस अम्लीय केंद्र के प्रति अधिक आकर्षण रखते हैं जो पहले ही मृदु क्षारक से जुड़ा हुआ है। मृदु क्षारक जो पहले से मृदु क्षारक से जुड़ा हुआ है। इसी प्रकार जो कठोर क्षारक हैं उस केंद्र के प्रति और अधिक आकर्षित रहते हैं जो पहले से कठोर क्षारकों से जुड़ा हुआ हो। क्षारक की इस प्रकृति को क्या कहते हैं, सिम्बायोसिस, सहजीविता कहते हैं। मेरी बात समझ में आ गई? इस टाइप का क्वेश्चन भी एग्जाम में बनता है। अब आगे बात करें, एक और एग्जाम्पल दे दिया भाई साहब आपको उलझाने के लिए। हमारे सामने हाजिर है सी एच थ्री, ये एन और ये सी एच थ्री और ये लिखा मैंने पी एफ टू, ये इस तरीके से मैंने लिख दिया आपके सामने, लिख दिया साहब, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमने क्या किया साहब, एक तो बी एफ थ्री को छोड़ा, कि जा भाई जुड़ने के लिए। एक जोड़ा मैंने छोड़ा मैंने बी एच थ्री को, बी एच थ्री को। अब यहां पर आपको क्या देखना है भाई साहब, आपको फास्फोरस जो है, फास्फोरस परमाणु देखना। फास्फोरस जो है, इस एफ को मैं इधर लिख लूं पी एफ टू। भाई साहब फास्फोरस जो है इसको हम जो कहेंगे मृदु क्षारक परमाणु कहेंगे। क्या कहेंगे? मृदु क्षारक परमाणु। और ये जो है इसको कहूंगा कठोर क्षारक। अब यहां पे आप ध्यान से समझना, अब ये जो सेंटर है वो उसी से रिलेशन लेके, ये कठोर क्षारक वाला सेंटर ये, ये नाइट्रोजन किसके पास जुड़ने के लिए जाएगा भाई साहब? ये ई के पास जाएगा कि ई के पास जाएगा? तो यो नाइट्रोजन ई के साथ में बॉन्डिंग बनावेगा। कहाँ बनावेगा भाई साहब? क्योंकि यो जो सेंटर है पहला ही कठोर क्षारक से जुड़े तो कोई है, यो फास्फोरस जुड़ेगा ई बोरान के से, क्योंकि ये पहले से ही मृदु क्षारकों से जुड़ने की प्रवृत्ति रखा हुआ है। भाई साहब ये लिखा हुआ है थ्योरी में और कुछ नहीं लिखा हुआ है। सहजीविता के आधार पर C H three N P F two अणु द्वारा बी एफ थ्री व बी एच थ्री के साथ निर्मित उत्पाद की संरचना ज्ञात करना संभव है। ठीक है, इसमें एक कठोर क्षारक दाता जबकि परमाणु पी एक मृदु क्षारक दाता है। परमाणु पी मृदु क्षारक दाता है, मृदु क्षारक लिख दिया ना मैंने, मृदु क्षारक। अणु बी एफ थ्री परमाणु में बोरान पहले ही किससे जुड़ा हुआ है? एफ से जुड़ा हुआ है, जबकि बी एच थ्री में बी परमाणु पहले ही एच माइनस से जुड़ा हुआ है। सहजीविता के आधार पर कठोर क्षारक दाता परमाणु नाइट्रोजन, कठोर क्षारक दाता परमाणु नाइट्रोजन उस परमाणु बी से जुड़ेगा जो पहले से कठोर क्षारकों से जुड़ा हुआ हो। इसी प्रकार क्षारक दाता परमाणु पी उस परमाणु बी से जुड़ के साथ बंध बनाएगा जो पहले से मृदु क्षारकों के साथ जुड़ा हुआ है। तो बी एच थ्री जावेगा अणपा जुड़वाने, नहीं यो अणपा जुड़ना वाने। बहुत सिंपल वे में आपको जो है ये टॉपिक मैंने समझा दिया। हम घुमा फिरा के बात नहीं करते हैं, हम इजी वे में कि कैसे आपको समझ में आए, आपके दिमाग में सारी चीज़ें फिट हो जाए, उसी तरीके से हम चर्चा करते हैं। हम किसी भी टॉपिक को कॉम्प्लिकेटेड करने पर बिलीव नहीं रखते हैं। बात कहाँ पे कर रहे हैं, कई चीज़ें मैं देखता हूँ तो हो क्या रहा है और बताया क्या जा रहा है, है ना। जो अपने काम की चीज़ें उनको छांटो जल्दी से और यहाँ से जो है क्वेश्चन बनाने की तैयारी करो। ठीक है साथियों, तो जो भी कैंडिडेट जो है स्पेशली पूरी तरह से व्यवस्थित ढंग से पढ़ना चाहते हैं वो हमसे डिस्क्रिप्शन में मैं मेरे मोबाइल नंबर अवेलेबल रहेंगे, वहाँ से मुझे संपर्क कर सकते हैं। ठीक है साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।